दोस्तों, Sushant Singh Rajput की मौत के बाद हर इंसान बस यही सवाल खड़ा कर रहा है कि आखिर इतने जिंदा दिल और खुशमिजाज इंसान ने आत्महत्या क्यों की। लेकिन इस बीच एक ऐसी खबर आई है जिससे कि कई बड़े अहम सुराग मिल सकते हैं। जी हां दोस्तों, Sushant Singh Rajput के पांच Diary पुलिस के हाथों लग चुकी है और उस Diary को अध्ययन करके पुलिस ये पता लगाएगी कि उनके दिमाग में क्या चल रहा था, आखिर किस वजह से उन्होंने आत्महत्या की है। मैं आपको बता दूं कि कई सेलिब्रिटी, बॉलीवुड सेलिब्रिटी और Sushant Singh Rajput के परिवार वालों ने भी बॉलीवुड के कुछ चुनिंदे लोगों पर आरोप लगाए हैं। साफ तौर से कहा है कि भाई भतीजावाद ने Sushant Singh Rajput को आत्महत्या करने के लिए मजबूर किया। लेकिन पुलिस के हाथों जो Diary लगी है उससे कई बड़े सुराग मिलेंगे। Diary में किस तरह की बातें लिखी गई है, तमाम चीज़ों का अध्ययन किया जाएगा और उसके बाद पता लगाया जाएगा कि आखिर Sushant Singh Rajput ने ये बड़ा कदम क्यों उठाया। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि सुशांत के फ़ोन डिटेल को भी खंगाला जा रहा है। उन्होंने किनसे बातचीत की, क्या बात हुई, ये तमाम जानकारियां पुलिस जुटाने जुटाने में लगी हुई है। लेकिन जिस तरीके से खबर आ रही है, खबर के मुताबिक जो उनके करीबी दोस्त हैं, बहुत सारे लोग उनके संपर्क में थे, वो अभी लॉकडाउन के कारण से, कोरोना के कारण से मुंबई में नहीं है, बाहर हैं, कई अलग जगह हैं। उनको इकट्ठा करके पुलिस पूछताछ करेगी कि इनके मनोस्थिति में क्या चल रहा था, किस दौर से गुजर रहे थे। लगातार छः महीने से जो डिप्रेशन की बातें की जा रही है, आखिर किस वजह से सुशांत डिप्रेशन में थे, ये तमाम आंकड़े जो हैं, तमाम जानकारियां पुलिस जुटाने में लग चुकी है। अब पुलिस के जांच पड़ताल के बाद ही पता चल पाएगा कि आखिर Sushant Singh Rajput ने आत्महत्या क्यों की है, या फिर जो सवाल खड़े हो रहे हैं कि उनकी हत्या की गई है, वो सारी बातें निकलकर सामने आएगी। दोस्तों, आगे के अपडेट के लिए इस चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। नमस्कार।